नमस्कार, Aaj Ka Bazaar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा त्रिपाठी और आप देख रहे हैं ET Now Swadesh। और इस शो में हम आपको आज देंगे मार्केट का पूरा रैपअप, किस तरह का दिन भर आज कारोबार रहा, दिन भर की अहम खबरें कौन कौन सी आई हैं, इस पर हम आगे चर्चा करेंगे। आ, लेकिन चलिए शुरुआत सबसे पहले कर लेते हैं आज बाजार में आ, किस तरह का कारोबार रहा, पहले एक बार वो समझ लेते हैं। और आज हमने देखा कि लगातार दूसरे दिन तेजी देखने को मिली। इनफैक्ट आज दोनों ही साइड के ट्रेड मार्केट में देखने को मिले, लेकिन जो क्लोजिंग हुई है वो काफी अच्छी हुई है। निफ्टी 120 अंक चढ़कर 18,100 के पार की क्लोजिंग आज निफ्टी में देखने को मिली। वहीं बैंक निफ्टी में भी हमने देखा कि आखिरी कुछ डेढ़ घंटे में शानदार तेजी थी और 200 अंकों से ज्यादा का उछाल वहां पर देखने को मिला। और दिन भर किस तरह का कारोबार रहा बाजार में, कौन-कौन से सेक्टर्स थे जहां पर की एक्शन रहा है, ये पूरी डिटेल लेकर डिम्पी कालरा हमारे साथ मौजूद हैं। डिम्पी बताइए।
देखिए, एक्सपायरी वाले दिन के अंदर, वीक के अंदर ये सेकंड डे था जब मार्केट के अंदर शॉर्ट कवरिंग आते हुए देखी। कल फोर्स ज़्यादा था, आज थोड़ा फोर्स कम था। आज मार्केट 18,000 से लेकर 18,200 की रेंज में रह गया, क्योंकि आज मार्केट में जो शॉर्ट कवरिंग था वो कल के मुकाबले थोड़ा कम था और एडवांस डिक्लाइन भी कल के मुकाबले थोड़ा आज कमज़ोर था। लेकिन फिर भी आज का दिन भी मार्केट के लिए काफ़ी काफ़ी बेहतर किया जाएगा, क्योंकि ये चरणबद्ध तरीके से जब 18,600 से बाजार टूटा, 17,800 उसने टेस्ट किया, तो दो दिन के अंदर उसने रिकवर करके न केवल 18,000 को कल बचाया था बल्कि 18,000 के ऊपर क्लोज भी किया है। तो सेकेंड डे की रिकवरी भी इंपॉर्टेंस रखती है, भले लेवल्स के हिसाब से हम थोड़ा कम है। एक और चीज़, आज क्योंकि वायदा एक्सपायरी की तरफ हम बढ़ रहे हैं, अब तक का रोल ओवर करीब इक्यावन परसेंट का हो चुका है, 51% का निफ्टी पे और बैंक निफ्टी पे ऑलमोस्ट। और साथ ही साथ अगर आप एडवांस डिक्लाइन भी देख रहे हैं ना वायदा वाले शेयर्स की, तो एक सौ नब्बे बानवे शेयरों में से 135 शेयर ऐसे थे जिन्होंने आज भी बढ़त दिखाई है। इसका मतलब बाजार में स्ट्रॉन्ग हैंड्स में अभी वापस से पोजीशंस आ रही हैं। पहले शॉर्ट कवरिंग हो रही है और हो सकता है थोड़ा कम वॉल्यूम रहे अगले एक से दो दिन में, लेकिन बाजार अभी 18,000 को अपना बेस बना चुका है। ये कल और आज के ट्रेड से ऐसा लग रहा है। अब आ जाते हैं सेक्टोरियल चर्निंग कहाँ पे हुई है। अगर आज देखें तो मेटल का शेयरों का दबदबा था बाजार में, उसकी दो बड़ी वजह थी। पहला तो चाइना को लेकर जो अच्छी खबरें वहां से आ सकती हैं कि हाँ वहां पे लॉकडाउन थोड़ा आ, आ, कम किया जा सकता है, और दूसरा थोड़ा पिटा हुआ सेक्टर था, तीसरा एक्सपायरी सामने खड़ी है, तो इसके अंदर जो पोजीशंस रोल होकर जा रही है वो काफ़ी स्ट्रांग गई हैं। इसलिए आज इस बार के कॉन्ट्रैक्ट के अंदर दिसंबर के अंदर शॉर्ट कवरिंग हुई है और जैन के अंदर चली है। हिंडाल्को उसमें से टॉप गेनर था। टाटा स्टील के अंदर अच्छी वैल्यूएशन बाइंग देखने को मिली, जीएसडब्ल्यू स्टील भी था। ओएनजीसी भी आज चला क्योंकि कच्चा तेल चौरासी के ऊपर है और बैक टू बैक बयासी चौरासी वाली रेंज को मेंटेन किए हुए हैं, इसलिए ओएनजीसी के अंदर पुल बैक काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिला। इसके अलावा टाटा मोटर्स ऑटो पैक में से काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशंस बनाता हुआ दिख रहा। दो बड़ी वजह, एक तो वैल्यूएशन यहाँ पे अट्रैक्टिव है और दूसरा ऑटो सेल्स के नंबर आएंगे नए साल की शुरुआत होते ही और इस सामने एक्सपायरी खड़ी है, तो जो चर्निंग हो रही है, जो रोल ओवर हो रहा है वो काफ़ी पॉजिटिव हुआ है। आते हैं वीक काउंटर्स पे निफ्टी के, उसमें एचयूएल टूटा, साथ ही साथ टूटा अपोलो हॉस्पिटल, नेस्ले, आईटीसी ये कुछ एक डिफेंसिव प्ले इसको हम कहते हैं, ये मार्केट के अंदर आज पीछे हटे हुए दिखे हैं क्योंकि दो दिन से थोड़ा एग्रेसिव शेयर्स चल रहे थे। और ना भूलिएगा लास्ट के एक डेढ़ घंटे के अंदर अदानी ग्रुप के शेयर्स के अंदर भी काफ़ी जोरदार मोमेंटम हमको बाइंग का बनते हुए दिखा। छोटे मझोले शेयर्स की तरफ आएंगे तो वहाँ पे फर्टिलाइजर स्टॉक्स काफ़ी एक्टिव है। एक्चुअली अब, अब सिर्फ 34-35 दिन रह गए हैं बजट आने में, तो ठीक उससे पहले ये जो कमोडिटी वाला प्ले है जिसमें गवर्नमेंट का ज़्यादा रेगुलेशन है वो थोड़ा एक्टिव हुआ है, उसका फैक्ट आज चला। धानी के अंदर मजबूती आई है। इसके अलावा एच ई जैसी कंपनीज और ग्रेफाइट जैसी कंपनीज भी अच्छी चली हैं। आपको पता ही उन्होंने एक नई सब्सिडरी बनाई है और ये भारत में अब नए तरीके से एक बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं लिथियम आयन बैटरीज को लेकर। आते हैं लूजर्स पे। अमर राजा बैटरीज के अंदर तेज बिकवाली हम आते हुए दिखे, ये फ्यूचर से बाहर जा रहा है इसलिए लिक्विडेशन यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके अलावा वरुण बेवरेजेस, ये कुछ एक और शेयर्स जो आप mid cap, mid cap category में टूटते हुए दिखे। साल का हाई जिन शेयर्स ने आज लगाया वो था जिंदल स्टील, साथ ही एस सी सी एल प्रोडक्ट जिसको हम कैफे कॉफी डे भी के तौर से भी जानते हैं, उसने आज साल का हाई लगाया। कुल मिला के दो दिन से जो मार्केट के अंदर शॉर्ट कवरिंग चल रही है उसने बाजार के डैमेज को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया है, लेकिन अभी भी 18,200 और 18,400 का हर्डल सामने है, इसलिए बाजार को थोड़ी जद्दोजहद करनी पड़ेगी। हो सकता है कल का दिन आज के दिन से भी थोड़ा डल दिखे।
हम्म, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया डिम्पी आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो 18,200, 18,400 ये एक काफी अहम लेवल है, रेजिस्टेंस लेवल है जिसको कि हम वॉच करेंगे। देखना होगा कि इसे पार कर पाता है या नहीं बाजार अगले कुछ दिनों में, लेकिन उतार चढ़ाव बना रहेगा। ये भी जो है हम मंथली एक्सपायरी भी देखेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और कुछ और भी खबरों पर नजर डालते हैं जहां पर कि जिनके चलते आज कुछ स्टॉक्स एक्शन में थे और उसमें आज चीनी शेयरों पर नजर डाली। आज वहां पर जोरदार तेजी देखने को मिली। चीनी शेयरों के लिए तेजी का नया ट्रिगर क्या है ये समझ लेते हैं और वामाक्षी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं पूरी जानकारी लेकर। वामाक्षी बताइए, आज शुगर शेयरों में तेजी की क्या वजह थी?
जी बिल्कुल, शुगर सेक्टर में हम देख रहे हैं काफ़ी अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है। अगर हम इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम की बात करें तो ये ट्रैक पर नज़र आ रहा है। 2025 तक 20% ब्लेंडिंग का जो टारगेट है करंटली 10% पर है और ई एस वाई 2022-2023 के लिए इनका टारगेट है 12% ब्लेंडिंग का। शुगर सेक्टर की बात करें तो काफ़ी सारे डेवलपमेंट्स हुए हैं रिसेंटली। हमने देखा कि इथेनॉल प्रोडक्शन के लिए 100% इंसेंटिव जारी किए हैं नवंबर महीने में। ओ एम सीज़ का भी इथेनॉल प्राइसेस को बढ़ा सकते हैं ऐसी उम्मीद की जा रही है। 55.84 से 58.5 प्रति लीटर तक बढ़ा सकते हैं। ऑयल मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी का भी कहना है कि ई ट्वेंटी यानी कि पेट्रोल जो 20% इथेनॉल से मिला हुआ है वो सिलेक्ट मार्केट में इंट्रोड्यूस किया जाएगा पायलट बेसिस पर। इस्मा भी गवर्नमेंट से आग्रह कर रही है इथेनॉल प्राइसेस बढ़ाने के लिए और सप्लाई फेयर्स के चलते शुगर 5 ईयर की ऊंच हाई पर हमें नज़र आ रहा है। और इन सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए हमने देखा कि शुगर स्टॉक्स का 2022 में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है। श्री रेणुका शुगर को ही देख लीजिए, 91% तक बढ़ा है ये स्टॉक ये साल में। उसी के ठीक बाद हम देख रहे हैं कि द्वारिकेश में भी काफ़ी अच्छी तेज़ी नजर आई है, 41% से बढ़ा है on a year to date basis. इसके अलावा E I D Parry, Triveni engineering और बलरामपुर चीनी मिल्स में भी हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी नजर आई थी। खैर, ये तो हो गए सारे पॉजिटिव फैक्टर्स जो अब आ चुके हैं, मगर आगे के लिए कौन से ऐसे ट्रिगर्स नज़र आ रहे हैं? गवर्नमेंट और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को 1131 इथेनॉल प्लांट प्रपोजल्स आए हैं। इथेनॉल का, का जो इस्तेमाल है वो अगले तीन साल में दुगना हो सकता है, ऐसी उम्मीद की जा रही है। और इलारा सिक्योरिटीज़ इनफैक्ट उनका एक्सपेक्टेशंस है कि 17 से 18 परसेंट पेट्रोल में ब्लेंडिंग हो सकती है एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक, जो अभी 9.6 परसेंट पर है एफ वाई ट्वेंटी टू में। तो ओवरऑल काफ़ी सारे पॉजिटिव डेवलपमेंट्स शुगर सेक्टर में हुए हैं और आगे चलते भी हमें तो नज़र आएंगे और इसी के चलते हम देख रहे हैं कि शुगर काउंटर्स में आज काफ़ी अच्छी तेज़ी नज़र आ रही है।
बिल्कुल, तो बहुत बहुत शुक्रिया माक्षी आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो ये काफी सारे ट्रिगर्स थे जिसकी वजह से हमने देखा कि आज चीनी शेयरों में जोरदार तेजी देखने को मिली। लेकिन चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी स्टॉक्स थे आज जहां पर कि आज अच्छा एक्शन देखने को मिला और उसमें एचईजी, एचईजी ने ग्रेफाइट एनोड के लिए सब्सिडरी कंपनी टैक का गठन कर लिया है। इससे जुड़ी और क्या डिटेल्स हैं ये भी एक बार समझ लेते हैं, क्यों इस शेयर में आज तेजी देखने को मिली, ये जानने के लिए चलते हैं शरद के पास। शरद, बताइए एचईजी में तेजी की क्या वजह थी?
शानदार तेज़ी देखने मिल रही है और चाइना की जो रीओपनिंग की थीम है उसके कारण बज़ हो रही है और उसका रब ऑफ इफेक्ट जो है आपके इलेक्ट्रोड मेकर्स को भी देखने मिल रहा है, जैसे कि एचईजी और ग्राफाइट इंडिया। लेकिन एचईजी में कैपेक्स प्लान्स का भी अनाउंसमेंट आया और एक नई होली ओन सब्सिडरी बनाएंगे जहां पे वो जो है एनोड बनाएंगे मटेरियल जो लिथियम आयन सेल बैटरीज में लगने वाले हैं। ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट प्लान्स है लगभग 2000 करोड़ का रहने वाला है दो फेजेज़ में, जो अगले पाँच से सात साल में होने वाला है। और इसकी जो टोटल कैपेसिटी है बीस से लेकर बाईस मेगावाट जो है सेल मैन्युफैक्चरिंग की कैपेसिटी आएगी। लेकिन कंपनी के अगर कैश ऑन बुक्स भी बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल्स पे देख रहे हैं तो मोस्ट प्रोबेबली एनालिस्ट कह रहे हैं इंटरनल एक्रुअल से होने वाले हैं। लेकिन ग्राफाइट ये इंपॉर्टेंट क्यों है लिथियम आयन सेल्स के लिए? इसका इंपॉर्टेंट बात यह है कि लगभग आप कह सकते हैं नाइनटीन परसेंट जो टोटल प्रोडक्शन में यूज़ होता है ई सेल्स का, उसमें लिथियम का सबसे बड़ा जो है आप कह सकते हैं ग्राफाइट सेगमेंट में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन देखने मिला। और अभी भी अगर सितंबर मंथ से देखें तो ग्राफाइट इलेक्ट्रोड प्राइसेस चाइना के जो है ग्यारह परसेंट की जो है बढ़ोतरी दिखाए हैं। लेकिन क्या अहम ट्रिगर्स हैं आपके ग्राफाइट इंडिया के लिए और जो है आपके एचईजी के लिए जो ग्राफाइट इलेक्ट्रोड मेकर्स है? डोमेस्टिक ट्रिगर्स में देखें तो पीएलआई स्कीम एक आने वाली है जहां पे मैंडेट कर देता है, कंपलसरी हो जाता है कि सिक्सटी परसेंट जो डोमेस्टिक वैल्यू एडिशन सेल प्रोडक्शन का भारत से ही होगा, मतलब इंडिजिनस प्रोडक्शन होगा। इसके अलावा ग्लोबल ट्रिगर्स के बारे में बात कर लें, यहाँ पे जो है सबसे बड़ी कंपोनेंट है जो यूज़ होती है लिथियम आयन बैटरी में, और उसके अलावा चाइना की रीओपनिंग के थीम के कारण मेटल में जो एक अपसाइकिल की स्ट्रेंथ देखने मिलेगी। दुनिया का सबसे बड़ा प्लेयर ग्राफाइट इलेक्ट्रोड के ग्राफटेक ने भी है स्ट्रॉन्ग मैनेजमेंट कमेंट्री दी है डिमांड को लेकर आगे जाते हुए। और आखिरी में मैं बताऊंगा कि जो यूएस की स्टील मार्केट्स है वहाँ पे भी जो है डिमांड बहुत स्ट्रॉन्ग लग रही है और यूटिलाइजेशन लेवल्स पे भी एक अच्छा इंप्रूवमेंट देखने मिला। लेकिन हालांकि रिस्क ज़रूर है, स्पेशली Covid रिस्क और एक प्राइस वॉलेटिलिटी, क्योंकि एक साइक्लिकल जो है ये प्रोडक्ट है।
हम्म, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शरद आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो ये कुछ ढेर सारे फैक्टर्स थे जिसकी वजह से हमने देखा कि एचईजी के स्टॉक में आज 8% की तेजी देखने को मिली। अब आगे बढ़ते हैं और आज एक और सेक्टर फोकस में था, वो थे मेटल इंडेक्स। और मेटल इंडेक्स हमने देखा कि वहां पर 4% तक की तेजी देखने को मिली। स्टील सेक्टर को बजट में बड़ी राहत मिलने की भी बात इस बीच की जा रही है। सूत्रों के हवाले से जानकारी मिली है कि सरकार मैंगनीज और क्रोम ओर पर बेसिक कस्टम ड्यूटी हटा सकती है। इस पर और ज्यादा डिटेल्स के लिए चलते हैं हमारे सहयोगी प्रकाश के पास। प्रकाश, बताइए।
देखिए, आगामी बजट में स्टील सेक्टर को बड़ी राहत मिल सकती है। सूत्रों के हवाले से जो एक्सक्लूसिव जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से सरकार आ, कुछ रॉ मटेरियल पर जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है वो हटा सकती है और ये जो रॉ मटेरियल है वो है मैग्नीज ओर और क्रोम ओर। सूत्र हमें बता रहे हैं कि स्टील मंत्रालय ने ये प्रस्ताव वित्त मंत्रालय को भेजा है और आ, इसके पीछे की जो दलील है वो ये है कि घरेलू बाजार में ऐसे रॉ मटेरियल्स जो मिनरल्स हैं उनकी उपलब्धता बेहद कम है, जिसकी वजह से स्टील कंपनियों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ रहा है। लिहाजा रॉ मटेरियल की उपलब्धता आसान हो, कीमतें कम हो, इसके लिए जो बेसिक कस्टम ड्यूटी है मैग्नीज ओर और क्रोम ओर के ऊपर उसको हटाने की ज़रूरत है। लिहाजा सरकार 2.5% बेसिक कस्टम ड्यूटी जो कि इन प्रोडक्ट्स के ऊपर है, इन मिनरल्स के ऊपर है, वो हटा सकती है। जैसा कि आपको पता है कि आ, देश के अंदर जो दुनिया का क्रोम रिजर्व है उसका महज एक परसेंट ही भारत के अंदर है। लिहाजा घरेलू बाजार में स्टील कंपनियों के पास विकल्प बेहद कम होते हैं ताकि सफिशिएंट रॉ मटेरियल की उपलब्धता उनके लिए हो। इसको ध्यान में रखते हुए ये प्रस्ताव स्टील मंत्रालय ने भेजा है। सूत्र हमें यह भी बता रहे हैं कि स्टील मंत्रालय ने वित्त मंत्रालय से इस बात की भी सिफारिश की है कि स्टील सेक्टर को रोटेप स्कीम के अंदर लाने की जरूरत है। रोटेप यानी कि remission of duties and taxes on exported products. इसके पीछे की जो दलील है स्टील मंत्रालय की वो ये है कि इस स्कीम के दायरे में स्टील सेक्टर को लाने से जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी जो एक्सपोर्ट प्राइस है उसमें करीब करीब 12 परसेंट तक की कमी जो है वो देखने को मिल सकती है और इसकी वजह से ग्लोबल मार्केट में जो डोमेस्टिक स्टील प्रोडक्ट्स हैं वो वायबल हो जाएंगे, वो काफ़ी कॉम्पिटिटिव हो जाएंगे। तो इससे स्टील कंपनियों को काफ़ी बड़ी राहत जो है मिल सकती है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो बजट में स्टील सेक्टर को बड़ी राहत मिलने की संभावना बताई जा रही है, लेकिन इस बार के बजट में रेलवे के ट्रांसफॉर्मेशन पर भी फोकस रहेगा। हमें मिली एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक बजट में रेलवे स्टेशन रीडेवलपमेंट, बेहतर ट्रेनों पर जोर रहेगा। इस खबर पर और डिटेल्स के लिए चलते हैं समीर के पास। समीर, बताइए क्या जानकारी है आपके पास?
वित्त वर्ष 2023-24 के बजट के लिए एक बार फिर से लोगों की निगाहें रेलवे बजट पर टिकी हुई है। वजह इसलिए है क्योंकि रेलवे इस वक्त जबरदस्त बदलाव के दौर से गुजर रहा है। जो ट्रांसफॉर्मेशन पर फोकस है वो अगले साल भी बरकरार रहेगा। सूत्रों के मुताबिक इस बार का जो बजट रहने वाला है उसमें तीन चार बातों पर अहम फोकस है। सबसे पहला फोकस रहेगा वंदे भारत ट्रेन में। ये पहली दफा होने जा रहा है कि एक स्लीपर आधारित वंदे भारत ट्रेन को आगामी बजट में उसकी घोषणा की जा सकती है और यह भी बहुत संभव है कि जो पहली sleeper based Vande Bharat train होगी वो नई दिल्ली से एक दक्षिण भारत के एक डेस्टिनेशन के लिए उसका ऐलान किया जा सकता है। दूसरी बात यह है कि वंदे भारत ट्रेन तकरीबन 100 से 110 वंदे भारत ट्रेन का अनाउंसमेंट किया जा सकता है और इसके जरिए रेलवे की कोशिश यह है कि सेमी हाई स्पीड मोबिलिटी के सपने को साकार किया जाए और मेट्रो शहरों से, बड़े शहरों से टीयर वन सिटी को जोड़ा जाए। तीसरा फोकस रहेगा स्टेशन रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट में 50 और बड़े जो है स्टेशन है उनको स्टेशन रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत चुना जाएगा। ये ए क्लास के स्टेशन होंगे जिसमें जो फुटफॉल है वो तकरीबन पाँच लाख के अनुमानित रहता है। तो ए क्लास स्टेशन 50 स्टेशन को चुना जाएगा। इसके बाद रेलवे का एक फोकस है कि जो ऑपरेटिंग रेशियो है, जिससे रेलवे की जो वित्तीय स्थिति का आकलन किया जाता है, तो माना ही जा रहा है कि 2023-24 के लिए ऑपरेटिंग रेशियो 97 परसेंट के आसपास तय किया जा सकता है और उसके जरिए कोशिश ये होगी कि आमदनी बेहतर रखी जाए और खर्चा भी काफ़ी नियंत्रित रखा जा सके। और ग्रीन मोबिलिटी पे फोकस है, लिहाजा इलेक्ट्रिफिकेशन का जो दायरा है वो अगले साल भी पाँच हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा का रह सकता है। एक आखिरी में चूंकि सेफ्टी एक अहम पहलू है, तो कवच जो कि नई तकनीक है जिसको रेलवे ज़्यादा से ज़्यादा किलोमीटर पर लागू करना चाहती है, तो उसमें भी तकरीबन 500 से 1000 किलोमीटर अतिरिक्त चुना जा सकता है। और एक आखिरी में फेंसिंग, यानी कि जो जहां पर वंदे भारत ट्रेन जैसी ट्रेनें दौड़ती हैं वहां पे उस ट्रैक पर फेंसिंग के दायरे को बढ़ाने के लिए ये पहली बार होगा कि ऑफिशियली फेंसिंग को रोल आउट किया जाएगा और इसके लिए रेलवे अलग से 5000 करोड़ रुपए के का बजट आवंटित कर सकती है। तो रेलवे एक अहम नेशनल ट्रांसपोर्टर के लिहाज से अगर आप देखें तो अहम बजट रहने वाला है। फोकस मैसिव ट्रांसफॉर्मेशन पर ही रहेगा।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आप समीर आपका ये जानकारी देने के लिए। तो बजट में रेलवे की रीडेवलपमेंट पर फोकस रहेगा, स्टेशन रीडेवलपमेंट पर, और इसके अलावा आ, काफी सारे ट्रा, ट्रांसफॉर्मेशन इनिशिएटिव पर भी आ, इस बार बजट पर नजर रहेगी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया समीर आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन आप बने रहिए et now swadesh के साथ, खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा।